हेलो दोस्तों, आज हम PID Control loop में bumpless transfer फीचर के बारे में बात करेंगे। बेसिकली एक मेथड है जिसमें कंट्रोलर को बिना प्रोसेस डिस्टर्बेंस के manual मोड से auto mode या फिर auto से manual मोड में स्विच किया जाता है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। PID कंट्रोलर को auto manual मोड में शिफ्ट करते रहने से प्रोसेस में कई तरह की प्रॉब्लम जनरेट हो जाती है। जैसे जब एक PID कंट्रोलर को कंट्रोल रूम ऑपरेटर auto से manual में स्विच करता है तो आउटपुट को मैनुअली एक नई वैल्यू पे एडजस्ट करता है, जो कि कंट्रोलर के आउटपुट की वैल्यू से उस वैल्यू से डिफरेंट होती है जब वापस कंट्रोलर को auto मोड में स्विच किया जाता है। एक्चुअली auto मोड में होता क्या है, जब कंट्रोलर सेट पॉइंट और प्रोसेस वेरिएबल को कंपेयर करके एरर कैलकुलेट करता है और इस एरर को कम करने के लिए आउटपुट सिग्नल या फाइनल कंट्रोल एलिमेंट या वाल्व को एडजस्ट करता है। जबकि manual मोड में ऑपरेटर डिसाइड करता है कि आउटपुट सिग्नल या फाइनल कंट्रोल एलिमेंट या वाल्व की पोजीशन क्या होनी चाहिए, और ये वैल्यू ऑफ कोर्स कंट्रोलर की PID इक्वेशन द्वारा कैलकुलेट किए गए आउटपुट से एकदम डिफरेंट होती है। इसलिए इस कंडीशन में यदि आप कंट्रोलर को auto मोड में वापस स्विच करते हैं तो फाइनल कंट्रोल एलिमेंट या कंट्रोल वाल्व सडनली आपके द्वारा सेट की गई manual पोजीशन के कंपैरिजन में एक नई PID कंट्रोलर आउटपुट की वजह से डिफरेंट पोजीशन पे शिफ्ट हो जाता है। कंट्रोल वाल्व या वीएफडी या जो भी फाइनल कंट्रोल एलिमेंट है कि इस सडन मूवमेंट से प्रोसेस वेरिएबल में एक बम्प क्रिएट हो जाता है, जिससे प्रोसेस अनस्टेबल हो जाता है। इससे आपके प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है डिस्टर्ब हो सकती है। पहले के टाइम में जब bumpless transfer फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी, तब ऑपरेटर PID सेट पॉइंट को एडजस्ट करके कंट्रोलर आउटपुट को manual आउटपुट के बराबर लाता था ताकि आउटपुट सिग्नल में बम्प प्रोड्यूस ना हो सके। तो ये सब manual प्रोसेस था। अगर ऑपरेटर ध्यान ना दे तो प्रोसेस वेरिएबल में बम्प प्रोड्यूस हो जाता है, लेकिन जब बात क्वालिटी की आती है तो हम किसी ह्यूमन बीइंग या ऑपरेटर पर भरोसा नहीं कर सकते। इस सिस्टम को auto बनाने के लिए PID कंट्रोलर को manual नॉब की पोजीशन को फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके ये auto मोड में बनेगा। अब latest technology superfast advance calculative हो गई है। अब कंट्रोलर और सॉफ्टवेयर एल्गोरिथम इस manual इंटरवेंशन प्रोसेस को टेक केयर कर लेता है, जिससे auto manual transfer bumpless हो जाता है। लेकिन कैसे, चलिए देखते हैं। मेरा अल्टीमेट टारगेट है कि प्रोसेस किसी भी एक्सटर्नल वजह से डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, या यूं बोलें कि जब मैं कंट्रोलर को auto से manual या manual से auto में स्विच करूं तो कंट्रोलर आउटपुट चेंज या जंप नहीं करना चाहिए। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए एक PID कंट्रोलर लेते हैं जो सेट पॉइंट पर स्टेबल है। ठीक है, इसका आउटपुट मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट चल रहा है, इसलिए जब मैं कंट्रोलर को auto से manual मोड में स्विच करता हूं तो इसका आउटपुट भी फिफ्टी परसेंट रहना चाहिए। मतलब कंट्रोलर का जो manual नॉब जो है वो कंट्रोलर आउटपुट को फॉलो करना चाहिए। इसे बोलते हैं आउटपुट ट्रैकिंग। जब कंट्रोलर को manual मोड में डाला जाता है, आउटपुट ट्रैकिंग के कारण कंट्रोलर की बायस वैल्यू शिफ्ट हो जाती है और manual नॉब पर लास्ट PID आउटपुट के बराबर बायस सेट हो जाती है, ताकि प्रोसेस में बम्प प्रोड्यूस ना हो और आप कंट्रोलर के आउटपुट को मैनुअली चेंज कर सकें।
अब यही चीज तब भी अप्लाई होनी चाहिए जब मैं कंट्रोलर को manual से वापस auto mode में लेता हूँ, मतलब कंट्रोलर का आउटपुट नई नई वैल्यू पे नहीं जाना चाहिए। कंट्रोलर आउटपुट manual को फॉलो करना चाहिए ताकि bumpless transfer हो सके। इसे बोलते हैं set point tracking. Set point tracking का पर्पज है सेट पॉइंट और प्रोसेस वैल्यू को बराबर करते चलना जब कंट्रोलर manual मोड में है, ताकि PID इक्वेशन के हिसाब से कोई आउटपुट जनरेट ना हो। जब कंट्रोलर auto mode में वापस आ जाए तो सेट बायस ही आउटपुट का काम करे और बिना किसी एरर के auto mode में चलने लग जाए। ये सेट पॉइंट ट्रैकिंग फीचर तब यूजफुल होता है जब प्रोसेस को स्टार्ट किया जाता है या फिर जब कंट्रोलर को अनयूजुअल कंडीशन में कंट्रोल करना होता है। एक बार ऑपरेटर जब डिसाइड कर लेता है कि कंट्रोलर को auto में डाला जा सकता है, तब सेट पॉइंट ट्रैकिंग के कारण सेट पॉइंट और प्रोसेस वैल्यू बराबर चलता है। उसके बाद कंट्रोलर पीवी को PID इक्वेशन के हिसाब से कंट्रोल करता हुआ चलता है। मोस्ट मॉडर्न PID कंट्रोलर्स और PLC, DCS, PLD एल्गोरिथम में ये बम्पलेस फीचर इनबिल्ट होता है। अब देखते हैं कि फीचर अचीव कैसे किया जाता है। जैसे हमने डिस्कस किया था कि जब कंट्रोलर को auto से manual मोड में स्विच किया जाता है तब कंट्रोलर की बायस वैल्यू शिफ्ट होती है ताकि manual नॉब पोजीशन पे लास्ट PID आउटपुट अपीयर हो, जिससे हम manual कंट्रोल कर सके। अब ये बायस क्या है? स्क्रीन पर आप PID कंट्रोल की इक्वेशन को देखें। सपोज सेट पॉइंट और प्रोसेस वेरिएबल मैच कर रहा है, मतलब इक्वल है, तो कंट्रोलर जीरो आउटपुट देगा। तो PID इक्वेशन के हिसाब से PID आउटपुट भी जीरो देगा। लेकिन अगर PID आउटपुट जीरो होगा तो फाइनल कंट्रोल एलिमेंट या कंट्रोल वाल्व भी क्लोज हो जाएगा। इसलिए कंट्रोल वाल्व खुला रखने के लिए PID आउटपुट में एक बायसिंग ऐड की जाती है। ये जनरली डिजाइन के टाइम 50% होती है आइडल कंडीशन में। ये बायस ही है जिसे manual ऑपरेशन के दौरान वेरी किया जाता है। अब सपोज manual नॉब से आपने प्रोसेस वेरिएबल को रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टेबल कर दिया और उस समय नॉब की पोजीशन थी 80%। इस manual ऑपरेशन के कारण PID control output manual knob को ट्रैक करता रहता है, जिसे आउटपुट ट्रैकिंग कहते हैं। साथ में सेट पॉइंट भी प्रोसेस वेरिएबल को ट्रैक करता है, जिससे सेट पॉइंट और पीवी इक्वल बना रहे, ताकि जब आप कंट्रोलर को auto mode में वापस डालें तो कंट्रोलर का आउटपुट जीरो रहे और आउटपुट को manual नॉब के बराबर रहे। फिर यहाँ से सॉफ्टली आउटपुट को PID इक्वेशन के हिसाब से मूव किया जाता है। दोस्तों, आप इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्यूरी या डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। हम डिस्कस करेंगे, सीखेंगे। तब तक हमारा instrumentation Unlimited चैनल वीडियो देखते रहिए, शेयर करते रहिए। Thank you, bye bye.